नमस्कार प्यारे बच्चों, केमिस्ट्री की क्लास के बाद, ज़बरदस्त क्लास के बाद इंग्लिश की आपकी क्लास फिर से आ गई है। और जैसा कि बच्चों आप लोग इंतज़ार कर रहे थे कि लिटरेचर जो है कब पढ़ाई जाएगी, कब पढ़ाई जाएगी, वो इंतज़ार भी आज आपका ख़त्म हुआ। RWA tuition classes में इंग्लिश की क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसे हमने Flamingo की फर्स्ट फॉर्म को, जिसका नाम था my mother eight 66, कमला दास ने जो लिखी थी, उसके बाद हमने जो है आज Flamingo का first chapter the last lesson पढ़ने का हमने फैसला किया है। इससे बोर्ड में 4-5 नंबर तो पक्के हो जाते हैं भाई। अगर लॉन्ग क्वेश्चन आ गया तो 5 नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता, 5 तो डन। अगर शॉर्ट बने तो उसके बाद जो है नंबर 2 या 3 या 3 या 4 में कन्वर्ट हो जाते हैं। लेकिन हमें लॉन्ग क्वेश्चन समझना है कि लॉन्ग क्वेश्चन ही जो है इस चैप्टर से बनने वाला है। तो हर एक चैप्टर को हमें इतनी ही वैल्यू देते हुए आगे बढ़ना है, क्योंकि नंबर 1 भी हमारा कम नहीं आना चाहिए। जैसे केमिस्ट्री में, फिजिक्स में और अदर सब्जेक्ट्स में आप जो है मेहनत कर रहे हैं, इसमें भी लगन से आप ये काम करते रहें और वो दिन दूर नहीं जब आपके 95 प्लस मार्क्स जो है लैंग्वेज में आ रहे होंगे। तो आइए मिलते हैं कुछ बच्चों से जिनको इंतज़ार था Flamingo की बुक चलने का। ये UP Board और सीबीएसई बोर्ड के लिए है बच्चों। UP Board और सीबीएसई बोर्ड में सिलेबस जो है बिल्कुल सेम है, बुक जो है Flamingo और विस्तास लगी हुई है। लेकिन आज हम जो है Flamingo बुक के फर्स्ट चैप्टर को यानी फर्स्ट स्टोरी को पढ़ने वाले हैं। तो आइए मिलते हैं कुछ बच्चों से। हिमांशु नमस्ते बेटा, गुड इवनिंग सभी को, सब बहुत गुड इवनिंग और नमस्ते। और राधे राधे भाई, जय श्री राम भाई, बहुत बढ़िया सब जो है गुड इवनिंग, हाय बेटा, हाय हेलो सब कर रहे हैं, बहुत अच्छा। सभी बच्चे जो है लगभग जो है आ गए हैं, कुछ और अभी इंतज़ार हम कर लेते हैं क्योंकि 248 यानी 250 और 300 बच्चे ही अभी जुड़ पाए हैं और अभी हमें थोड़ा आगे जाना है क्योंकि स्टोरी अगर एक बार स्टार्ट हो गई तो फिर हम रुकने वाले नहीं हैं, हमको कंप्लीट करनी है। और याद रखें कि आप बच्चों को कमेंट पर आज ज़रा कम ध्यान देना है, थोड़ी स्टोरी को समझना है ताकि हम जो है बोर्ड में एक भी नंबर ना छोड़ के आएँ। तो चलो प्यारे बच्चों पढ़ते हैं, जय हिंद जय भारत वाला काम करते हैं। आइए देखते हैं कि the last lesson की जो कहानी है वो कैसी है और कितनी इंटरेस्टिंग कहानी है। भाई यार अपना बचपन याद आ जाता है इसमें भी। जैसे हम करते थे स्कूल के लिए जाने में लेटअप लतीफ़ी करते थे भैया, छिप जाते थे, पापा पकड़ के लाते थे, जा रहा नया पीटूं, तो वो सारे काम इसमें होने वाले हैं भैया। हमारे पास एक छोटा सा लड़का है इसमें, फ्रांज नाम का। चलो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो Flamingo chapter 1 the last lesson start. The last lesson, आपके सामने कुछ पॉइंट्स हैं। The last lesson, आखिरी पार्ट, वो आखिरी पार्ट, ये कहानी का नाम है हिंदी में, वो आखिरी पार्ट। वो आखिरी पार्ट कैसे रहा, क्यों रहा, किस चीज़ का आखिरी पार्ट था, ये सब चीज़ें समझते हुए आगे बढ़ना है बच्चों। तो इसके ऑथर कौन है, यानी ये लिखा किसने है, लिखा किसने है भैया ये? तो ये लिखा है अल्फोंस डोडेट ने। ये आपको याद रखना है क्योंकि कई बार वो जो है हमें लॉन्ग आंसर्स में ये बातें लिखनी होती हैं कि ये लिखा किसने है प्यारे बच्चों। Main characters in the story, main characters यानी वो सभी मेन आदमी, वो सभी चरित्र जो इसमें काम करने वाले स्टोरी में, वो सब कौन कौन है उनके बारे में पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले है एम हेमल। ये कौन है भाई? ये फ्रेंच लैंग्वेज टीचर है जी। एम हेमल जो है फ्रेंच लैंग्वेज टीचर है, यानी ये फ्रेंच की जो लैंग्वेज है उसको ये पढ़ाते हैं, ये फ्रेंच भाषा स्कूल में पढ़ाते हैं भैया, ये टीचर है जी एम हेमल। फ्रांज कौन है भैया? एक स्टूडेंट है जी। जैसे आप लोग स्टूडेंट हो, प्यारे स्टूडेंट हो, ऐसे ही फ्रांज भी एक प्यारा सा स्टूडेंट है उनका। तो भैया हमने दो कैरेक्टर जो है देख लिए हैं, पहला है एम हेमल और दूसरा लिटिल फ्रांज, यानी ये भी एक स्टूडेंट है। तीसरा एक कैरेक्टर माइनर कैरेक्टर यानी छोटा, जैसे कि कहानी में छोटा मोटा रोल मिल जाता है, तो छोटा मोटा रोल मिला है वोस्टर को। और इसी के साथ साथ इसके अप्रेंटिस, अप्रेंटिस से मतलब होता है बच्चों चेला, जो चेले चपाटे होते हैं वो जो है इसमें इसके साथ रहेंगे। तो वॉस्टर के साथ उसके अप्रेंटिस भी वही है, उनको छोटा मोटा रोल मिला हुआ है। हौसर है एक बच्चा, एक्चुअली ये बच्चा नहीं है, ये अब बहुत बड़ा हो गया है, पहले ही एक स्टूडेंट रहा था, पहले ये एम हेमल का एक स्टूडेंट रहा था। तो इसमें लिखा हुआ है an old student of M Hamel, पुराना बच्चा था, कभी एम हेमल ने पहले इसको पढ़ाया था। तो कितने हो गए बच्चों? सबसे पहले मेन कैरेक्टर में एम हेमल हो गए हैं, उसके बाद लिटिल फ्रांज हो गया है भैया, एम हेमल और लिटिल फ्रांज दो तो ये मेन कैरेक्टर है। और माइनर कैरेक्टर की बात करें, छोटे कैरेक्टर्स जो छोटा काम करते हैं, साइड रोल करते हैं, वो वॉस्टर है और वो होसर है। तो चार कैरेक्टर जो है इसमें सामने आए। ठीक है प्यारे बच्चों, तो इस तरह का हम फिर चीज़ें आगे बढ़ाते हैं। तो पहले एम हेमल को देख लेते हैं, इनका रोल क्या क्या रहेगा। एम हेमल जो मेन कैरेक्टर है, कभी कभी वो कैरेक्टर के बारे में क्वेश्चन कर लेता है, तो मैंने कहा क्वेश्चन में बेटा हमें छोड़ना नहीं है, कोई सा भी क्वेश्चन क्यों ना आ जाए। सर हिंदी की क्लास कब से चलेंगी? बेटा बहुत जल्द चलेंगी। सर जी ये चैप्टर तो लास्ट ब्रूक में थिंग ऑफ ब्यूटी कहाँ गया? थिंग ऑफ ब्यूटी सर उनके नाम में MML है या मिस्टर हैमल? बेटा सेम है, मिस्टर हैमल कह दो या MML कह दो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बच्चों। और ठीक है, बाकी सब देख रहे हैं। हाँ डाउट है, किशन भाई पूछे क्या डाउट है, तो भाई बताओ क्या डाउट है आपका, या फिर आप जो है टेलीग्राम के डायरेक्ट विंडो पर भेज देना, मैं चेक कर लूँगा। तो character sketch of M Hamel, M Hamel मतलब मिस्टर हैमल भी कह सकते हैं इसको, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी। MR.HAMEL, कई बार पेपर में और जो प्रैक्टिस सेट होते हैं उसमें मिस्टर हैमल भी दिया गया है, तो नो प्रॉब्लम। तो पहले देखते हैं कि इसके कैरेक्टर स्केच में फर्स्ट पॉइंट क्या है। French teacher at एलसैक, ये फ्रेंच टीचर है भैया, फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाता है, तो ये एक फ्रेंच टीचर है। और कहाँ पर है वो? एलसैक में है। एलसैक, एलसैक जो है बच्चों ये प्लेस का नाम है, जगह का नाम है। यहाँ पर वो स्कूल है, यहाँ पर वो पढ़ाता है अपनी फ्रेंच की लैंग्वेज को, ठीक है। टीचिंग फॉर 40 ईयर्स, लगभग 40 साल हो गए हैं इसको अपनी नौकरी करते हुए। ये सर्विस जो है यानी स्कूल में जो पढ़ा रहा है बच्चों, 40 साल लगभग इसे हो गए हैं पढ़ाते हुए, ठीक है, बढ़िया जी। गुड बट स्ट्रिक्ट, अच्छा तो है, अच्छा तो ये है टीचर, लेकिन ये स्ट्रिक्ट बहुत है। मतलब जरा भी इनडिसिप्लिन अगर बच्चा होता है तो तुरंत जो है ये उसको सजा देता है, ये पनिशमेंट देता है, ठीक है बच्चों। तो क्या लिखा हुआ है? Good but strict, uses his ruler on students. एक काम और करता है जी, बच्चों पर जब बजाता है तो रूलर यूज करता है, एक डंडा इसके पास है और पकड़ के मारता है खींच के, ठीक, हाथ पे पैरों पे जहां भी उसको लगता है। तो इसमें जो है बताया गया है कि वो रूलर यूज करता है पिटाई करने में, ठीक है, ये इसकी क्वालिटी है। <clears throat> After order came he was transformed. जब ऑर्डर आया, ऑर्डर किस चीज का आया है कहानी में पढ़ेंगे, अभी छोटे छोटे पॉइंट्स हैं MML को लेके। जब ऑर्डर पास हुआ, ऑर्डर मिला इसको, तो क्या हुआ, ये थोड़े से चेंज्ड हो गए। यहाँ पर देखो क्या हो गए बच्चों, चेंज्ड हो गए ये, यानी इनकी जो ये आदत थी, किस चीज़ की आदत थी, स्ट्रिक्ट होने की जो आदत थी, बच्चों के साथ जो स्ट्रिक्ट बिहेवियर करते थे, वो इनकी आदत चेंज्ड हो गई जब वो ऑर्डर जो है आ गया। Didn't used his ruler when Franz mixed up. तो इन्होंने क्या किया, जब इन्होंने अपनी आदत को चेंज कर लिया, तो चेंज करने के बाद इन्होंने वो रूलर यूज नहीं किया, वो डंडा यूज नहीं किया, जब लिटिल फ्रांज यानी जो स्टूडेंट था मेरा, लिटिल फ्रांज जो था, जब वो अटक गया, मिक्स्ड अप। मिक्स्ड अप का मतलब बच्चों क्या होता है, अटक जाना।
जब वो अटक गया, किसी बात को ना बता पाया, तो इन्होंने उसको बजाया नहीं, डंडा नहीं बजाया उस पर, तो ये चेंज हो गए ना, क्योंकि इन्होंने अपनी हैबिट्स को चेंज कर लिया पीटने की। एंड फिर declared it was his last lesson. तो क्लास के सामने खड़े हो गए ऐसे जाके और सबसे कह दिया, ओए आज आखिरी पार्ट है जो मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, ऐसा बोला उन्होंने। तो क्या डिक्लेयर कर दिया बच्चों क्लास के सामने? उन्होंने कह दिया कि it was his last lesson, कि भैया ये आखिरी पार्ट है, अब ना पढ़ाऊंगा मैं तुम्हें। इस तरह से ये चीज़ें क्लास के सामने उन्होंने अनाउंस कर दी। अरे भाई क्या बात होगी, क्या हो गया, देखते हैं। और क्या है, लवर ऑफ मदर टंग। ये जो है एम हैमल यानी मिस्टर हैमल जो हमारे टीचर हैं, ये लवर हैं, अपनी मातृभाषा से प्यार करते हैं। भैया सभी करते हैं, ठीक है, तो सभी करते हैं। तो इस तरह से ये भी जो है मदर टंग, जो अपनी मातृभाषा है, जो जुबानी भाषा है उनकी, ये उससे प्यार करते हैं। Was highly respected by villagers and students. तो जब ये छोड़ के जा रहे थे, जब ये छोड़ के जा रहे थे अपने स्कूल को, तो सारे जो है स्टूडेंट जो हैं पुराने पुराने सब आ गए, और ये जो है इनको हाईली रेस्पेक्ट किया गया। विलेजर्स ने भी हाईली रेस्पेक्ट किया एंड स्टूडेंट्स ने भी इसको हाईली रेस्पेक्ट किया हमारे टीचर को। तो ये टीचर की सारी क्वालिटीज़ मैंने आपके सामने रख दी हैं एक बार फिर से। तो बच्चों क्या है, ये एक फ्रेंच टीचर हैं, एलसेक एक जगह है वहाँ पर हैं, 40 सालों से ये पढ़ा रहे हैं। मैंने बताया कि ये अच्छे हैं लेकिन स्ट्रिक्ट भी हैं। यूजेस his ruler, वो रूलर यूज़ करते हैं बच्चों पर पीटने के लिए। और इसके बाद जब ऑर्डर आ जाता है तो क्या हो जाते हैं बच्चों, ये अपनी आदत जो है उसको चेंज कर लेते हैं। Didn't use his ruler when Franz mix up, और जब फ्रांज जो है अटक जाता है किसी चीज़ में बताने में, तो वो उसको रूलर से पीटते नहीं है। Declared it was his last lesson, और क्लास के सामने कहते भैया आखिरी पार्ट पढ़ा रहा हूँ मैं तो मैं आज ये, इसके बाद जो है पढ़ाऊंगा नहीं। पता ना क्या बात हुई है, देखेंगे भैया आगे चल के। Was highly respected by villagers and students, और स्टूडेंट्स जो होते हैं, विद्यार्थी जो होते हैं और जो विलेजर्स हैं, उनके द्वारा बहुत ही इनको सम्मान जो है मिलता है। भाई 40 साल हो गए अगले को पढ़ाते हुए, तो कुछ तो सम्मान मिलेगा ना मिलेगा। <clears throat> ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं बच्चों। आगे एक कैरेक्टर फिर वो मिलता है हमें, character sketch of Franz. ये स्टूडेंट है, इसका भी कैरेक्टर देख लेते हैं, इसकी क्या क्या क्वालिटीज जो है नहीं है, तो देखते हैं बच्चों। पहला क्या है, स्टूडेंट। ये क्या है बच्चों, एक स्टूडेंट है, स्टूडेंट है भैया, ये तो पढ़ने वाला, जैसे तुम हो ऐसे ये भी स्टूडेंट है। ठीक है बच्चों, तो क्या होता है इधर, not an intelligent student. ये भी जो है उन बच्चों की तरह जो पढ़ते नहीं है, ये not intelligent है। ठीक है, हाँ अनु राजपूत बेटा बताओ क्या डाउट है।
ठीक है बेटा, बताओ क्या डाउट है, नहीं तो आप जो है नरेशन कब स्टार्ट होगा? नरेशन बहुत जल्दी होगा क्योंकि हम ग्रामर को 3 दिन ले रहे हैं, तो बहुत जल्दी जल्दी से हम सेंटेंसेज और फिर एक्टिव पैसिव, उसके बाद narration, synthesis and many much more जो चीज़ें हैं वो करेंगे, तो परेशान होने की कोई बात नहीं है। ठीक है, लिटरेचर की क्लास डेली लिया करो। ये लिटरेचर जो है ये भी तुम्हें इतने ही नंबर की मिलेगी जितनी ग्रामर जो है आती है। हाँ बेटा, पैसिव वॉइस भी कराएंगे, सब कराएंगे। <clears throat> ठीक है, बताएंगे, पहले अब ध्यान दें, ये जो कैरेक्टर स्केच चल रहा है फ्रेंच का, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके बिना स्टोरी कवर नहीं होगी। तो क्या है बच्चों, ये इंटेलिजेंट स्टूडेंट नहीं है और likes to hang out, hang out करना पसंद करता है, घर से बाहर घूमना पसंद करता है भैया। इसको नहीं पता कुछ भी क्या हो रहा है क्लास में, क्या हो रहा है, तो नंबर कितने आ रहे हैं, कोई मतलब नहीं, हैंग आउट। तो डिडंट प्रिपेयर्ड his lesson, इसने एक दिन जो है अपना, एक दिन क्या करता ही नहीं है बेचारा, तो लेसन ही तैयार नहीं करता। और देखो, feared getting scolding from MML, आज इसको डर लग रहा है। आज जब ये स्कूल जा रहा है ना, तो जिस दिन की ये कहानी बता रहे हैं उस दिन की बात चल रही है, तो आज जब ये स्कूल जा रहा है बच्चों, तो इसको बहुत डर लग रहा है। किस बात से? कि इसको स्कोल्ड किया जाएगा, मतलब इसको डांटना। इसको टीचर क्या करेंगे, मिस्टर MML क्या करेंगे, इसको डांटेंगे, भैया लेट कैसे होगा रे तू, और तूने चीज़ें कैसे याद ना करी, तो फिर वो रूलर जो है वो बजेगा इस पर। ठीक है, आगे क्या है, when he came to know it was last lesson he got surprised. और याद करो MML ने ये अनाउंस नहीं किया था क्लास में कि भैया आखिरी पार्ट पढ़ा रहा हूँ मैं तुम्हें, आज के बाद ना पढ़ाऊंगा फ्रेंच लैंग्वेज में कोई भी पार्ट। तो जब इसको पता चला, यानी हमारे लिटिल फ्रांज को जब ये पता चलता है चीज़ें, तो वो एकदम से सरप्राइज्ड हो जाता है, ऐसे करके, हैं अब ना पढ़ाओगे भाई साहब, तो वो सरप्राइज जो है फील करता है, इधर सरप्राइज हो जाता है। His views about him M Hamel changed. तो MML के लिए पहले वो सोचता था कि भैया हमारे टीचर तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, बजाते हैं हम पर और जो है बहुत ज़्यादा हमें टॉर्चर करते हैं काम को लेके। लेकिन अब क्या हो रहा है, वो MML के लिए जो व्यूज़ थे उसके, जो सोच विचार थे उसके, वो चेंज्ड हो जाते हैं, चेंज्ड हो जाते हैं। जब उनको पता चला कि MML जो है अब नहीं पढ़ाएंगे, ML जो है अब चले जाएंगे, <clears throat> तो क्या हुआ बच्चों, उसके व्यूज जो हैं वो चेंज्ड हो जाते हैं, बदल जाते हैं, उसकी सोच ही बदल जाती है। फिर begin to respect M Hamel and language, और वो शुरू कर देता है बच्चों, रेस्पेक्ट देना शुरू कर देता है। किस किस को? लैंग्वेज को भी रेस्पेक्ट देना शुरू कर देता है, और मिस्टर हैमल को यानी एम हैमल को भी वो रेस्पेक्ट देना शुरू कर देता है। जब उसको पता चलता है कि ये चीज़ें आखिरी हो गई हैं, तो वो सहमा सा होके कहता है कि भैया मैंने तो कुछ किया ही नहीं, ना तो मैंने अपनी लैंग्वेज पढ़ी, ना ही मैंने कभी टीचर को रेस्पेक्ट दी। तो क्या हो जाता है बच्चों, वो एम हैमल और लैंग्वेज को रेस्पेक्ट देना वो शुरू कर देता जब उसको पता लगता है कि भाई आज आखिरी पार्ट है। Listen to M Hamel's last lesson with attention. और जो एम हैमल लास्ट लेसन वहाँ पढ़ा रहे होते हैं, लास्ट लेसन जिसके रिगार्डिंग ये बात चल रही है, ठीक है, तो उसको बड़े ध्यान से सुनता है ऐसे करके, जरा कुछ भी चीज़ ना छूट जाए, क्योंकि इससे पहले सारी चीज़ें तो उसने मिक्सअप कर दी हैं, उसको तो याद ही नहीं रहा क्या है क्या नहीं पढ़ा। तो सब चीज़ों का रिग्रेट करके आज की क्लास जो है वो लास्ट क्लास, उसको बड़े ध्यान से वो देखना चाहता है प्यारे बच्चों, ध्यान से। वो ही कहता है कि भैया आज तो सब कुछ सीख लूँगा। चलो जो बढ़ते हैं, दोनों के कैरेक्टर पता चल गए हैं, अब नेक्स्ट की तरफ हम बढ़ते हैं। Introduction of lesson, introduction of lesson, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा बारीक ना जाके डिटेल्ड चीज़ें पढ़ रहे हैं, ताकि जो है किसी भी कोई भी क्वेश्चन क्यों ना आ जाए इस लेसन का, वो इसी से होगा। ठीक है प्यारे बच्चों, मैं क्वेश्चन आंसर भी कराऊंगा, लॉन्ग भी कराऊंगा, शॉर्ट भी कराऊंगा, तो किसी बात का जो है आप फिक्र ना करें। हमारा डाउट है भाई, क्या डाउट है बता दो ना, मैं बता दूंगा, नहीं तो आप जो है टेलीग्राम डायरेक्ट मैसेज कर दिए, वहाँ पर बता देंगे। ठीक है, अभी क्लास चल रही है तो इस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए मेरे हिसाब से। तो आओ देखते हैं फिर से इंट्रोडक्शन ऑफ लेसन। लेसन का इंट्रोडक्शन क्या है, लेसन में है क्या अंदर, चलो देखते हैं। तो time of Franco Prussian war, लड़ाई चल रही थी, लड़ाई चल रही थी, ऐसे सब लड़ रहे थे। तो कौन कौन सी लड़ाई चल रही थी भैया? फ्रैंको प्रूशियन वॉर, फ्रांस और प्रूशिया के बीच में लड़ाई चल रही थी। ये लड़ रहे आपस में, लड़ रहे थे जी, खूब वॉर चल रहा था। तो क्या हुआ यहाँ पर? फ्रांस वाज डिफीटेड, फ्रांस को जो है क्या हुआ, हार हाथ लग गई, फ्रांस जो है हार गया। ठीक है बच्चों, फ्रांस जो है वो हार गया और प्रूशिया जो है यहाँ पर फिर जीता होगा। तो क्या हुआ हारने से, फ्रेंच डिस्ट्रिक्ट एल्सैक और लोरेन, दो डिस्ट्रिक्ट थे वहां पर जिन पर विजय हासिल हुई थी, जीत हासिल हुई थी। वो कौन कौन से थे? एल्सैक और लोरेन वाले जो डिस्ट्रिक्ट थे उन पर उन्होंने अपना कब्जा जमा लिया। ऑक्यूपाइड बाय जर्मनी, जर्मनी जो है, जर्मनी ने इनको ऑक्यूपाइड कर लिया, अपने जो है वहां पर आदेश ये पालन कराने लगे, भैया हमारी चलेगी अब, हम जीते हैं इन डिस्ट्रिक्ट को, तो इन डिस्ट्रिक्ट में जो है हम अपनी चलाएंगे अब, इस तरह की बातें वहां होने लगी। German language impose on French speakers, तो वहां फ्रेंचमैन जितने भी थे, फ्रेंचमैन सबसे कह देगा ओए सुन इधर आ, सबको बता दिया, अनाउंस कर दिया कि भैया आज से तुम जो है फ्रेंच जो है नहीं बोलोगे, ना ही तुम पढ़ोगे। फिर क्या करेंगे भैया, क्या आदेश आया है? आदेश ये आया है कि तुमको जर्मन लैंग्वेज जो है वो पढ़नी पड़ेगी स्कूल्स में। जर्मन लैंग्वेज जो है तुम्हें पढ़नी पड़ेगी। अब फ्रेंच लैंग्वेज का कोई भी टीचर स्कूल में नहीं होगा, सिर्फ जर्मन भाषा ही पढ़ाई जाएगी। बच्चों जब युद्ध में जीत गए हैं तो भैया अपना जो है जो भी उनको करना है वो करेंगे अब। <clears throat> तो बच्चों क्या करेंगे, वो जर्मन लैंग्वेज अब पढ़वाएंगे स्कूल्स में। तो ये ऑर्डर कहाँ से आया? Order was came from Berlin. ये बर्लिन से ऑर्डर आया था। ये पूछेंगे शॉर्ट क्वेश्चंस में, बनते हैं सारे क्वेश्चंस। तो बर्लिन क्या है जी? Largest city of Germany. Germany की सबसे बड़ी सिटी है कौन सी भाई? बर्लिन। बर्लिन जो है जर्मनी की सबसे बड़ी सिटी है प्यारे बच्चों। तो वो जो है वहां से ऑर्डर आया। Story is all about last day of one French teacher in the school. Story जो है ये उस आखिरी दिन की स्टोरी है जिस दिन ये सारी बातें हुई, जिस दिन ये ऑर्डर आया कि भैया अब जो है फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाई जाएगी, जर्मन पढ़ाई जाएगी। तो वो लास्ट लेसन जो जर्मन, जो लास्ट लेसन जो वहाँ पर पढ़ाया गया एल्सेक और लोरेन वाले डिस्ट्रिक्ट में, उस लास्ट लेसन की एक कहानी है प्यारे बच्चों। उस दिन हुआ क्या, वो सारी बातें हमें पता लगने वाली हैं। M. Hamel knows he has been transferred and will no longer remain in his old school. M. Hamel को ये तो पता लग गया था, वो जानते थे कि भैया अब जो है मेरे जाने का वक्त यहाँ से आ गया है, ठीक है, मेरा जाने का यहाँ से वक्त आ गया है और दोबारा मैं इस स्कूल में लौट के नहीं आने वाला। ये बात उनको पता लग गई थी। Story highlights the dismay and the distress of M. Hamel. ये स्टोरी जो है इस बात पर प्रकाश डालती है, रोशनी डालती है कि वो कितने सैडनेस से भरे हुए थे, डिसमे थे और कितने टेंशन में वो जो है आ गए थे। एम हैमल की बात चल रही है और जितने भी स्टूडेंट्स थे वो भी डिसमे हो गए थे और जितने भी विलेजर्स थे एल्सैक और लोरेन वाले डिस्ट्रिक्ट के, वो भी बहुत ज़्यादा डिसमे हो गए थे। सब के सब सहमे हुए थे, भैया ये क्या हो गया एकदम से, ये तो बहुत कड़ा काम हो गया, हम क्यों जर्मन पढ़ेंगे, हम तो फ्रेंच लैंग्वेज के आदमी हैं, हमारी नेटिव लैंग्वेज तो फ्रेंच है, हमारी मातृभाषा ही फ्रेंच है। तो भैया जब उन्होंने कब्जा कर लिया तो अपनी भाषा ना पढ़वाएंगे। तो इस तरह से ये सब जो हैं डिसमे और डिस्ट्रेस ये हो गए हैं। चलो जी अब आगे बढ़ते हैं।
अब शुरू होती है आपकी समरी ऑफ the story. अब स्टोरी जो है शुरू होती है। ध्यान से सुनना, कमेंट पर ध्यान नहीं देना है प्यारे बच्चों, ये स्टोरी पढ़ते हैं आज। तो story is narrated by a little student Franz. ये स्टोरी जो है एक छोटे से बच्चे फ्रांज ने बताई है। नैरेटेड का मतलब बताना होता है, और जो राइट है यानी जो राइट करता है इसको वो राइटर होता है, वो एल्फोंस डॉडेट मैंने पहले ही बता दिया है बच्चों। तो बता कौन रहा है इस कहानी को? लिटिल फ्रांज जो है वो स्टूडेंट जो है बता रहा है प्यारे बच्चों, ये बता रहा है सारी कहानी। फ्रेंच लैंग्वेज वॉज डिसअलाउड, क्योंकि फ्रेंच लैंग्वेज को डिसअलाउ कर दिया गया। डिसअलाउ, भाई साहब ये नहीं पढ़ोगे तुम। In the schools of the district Alsace and Lorraine, इस डिस्ट्रिक्ट में जितने भी स्कूल आ रहे थे, एल्सेक और लोरेन के डिस्ट्रिक्ट में जितने भी स्कूल आ रहे थे प्यारे बच्चों, वहां मना कर दिया गया कि भैया फ्रेंच लैंग्वेज अब डिसअलाउड है, तुम पढ़ नहीं सकते इसको अब। तो French teacher were asked to leave their schools. तो फ्रेंच टीचर से बोला गया भैया स्कूल छोड़ दो अपने, क्योंकि तुमसे तो यही लैंग्वेज आती है, अब तुम क्या करोगे, तो तुम कहीं और देखो अपना हिसाब किताब। तो वो एल्सेक और लोरेन वाले डिस्ट्रिक्ट से बच्चों अब वो जाने के लिए उनसे बोल दिया गया कि भैया तुम अब लीव कर दो, यहाँ से छोड़ दो। Franz was late for school that morning. उस दिन क्या था, उसी दिन जिस दिन ये ऑर्डर आया था उस दिन सुबह सुबह स्कूल में जाने के लिए फ्रांज बहुत लेट हो गया। और भाई साहब भागम भाग कि भाई चलो स्कूल को चलो, आज तो डंडा जो है बजेगा, आज MML छोड़ेंगे ना हमें, MML sir जो बहुत ही मारेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर क्या है, फ्रांज जो है स्कूल के लिए लेट हो जाता है उसी सुबह। Alsace also afraid because the teacher MML was going to ask questions on participles. तो वो इस बात से भी डरा हुआ है कि MML ने उससे ये बोला था कि भैया जब तुम कल आओगे तो हम तुमसे पार्टिसिपल्स के ऊपर क्वेश्चन जो है पूछेंगे, सवाल जवाब करेंगे कि तुमको इस चैप्टर के बारे में कितना आता है और कितना नहीं आता। दो बातें हैं, एक तो फ्रांज जो है स्कूल जाने के लिए लेट हो गया, फ्रांज जो है स्कूल जाने के लिए लेट हो गया, और दूसरा क्या है, MML ने ये भी कहा था कि भैया हम जो है इस चैप्टर के ऊपर जो है आपसे क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, तो वो भी याद नहीं है। तो दो बातों के लिए बहुत ज़्यादा डर रहा है और ये सोच रहा है कि भैया मैं जाऊँ ना स्कूल, मैं तो आज बंक करूंगा, इधर उधर घूम के अपने घर चला जाऊंगा। ठीक है भैया चला जाइए, आगे देखते हैं। But Franz had not prepared his lesson, लेकिन फ्रांज को तो लेसन तैयार ही नहीं है।
मैंने बताया ना उसको तो याद ही नहीं है, वो तो वैसे भी लेट है, तैयार भी नहीं है। फिर क्या हुआ, Franz thought of running away and spending the day out of the doors. Franz सोचता है कि भैया एक काम ना करूं, भाग जाऊं मैं तो, मैं स्कूल ही ना जा रहा, जब MML के धोरे जाऊंगा जब ही तो मारेंगे वो मुझे, जब क्लास में रहूंगा तो मारेंगे किसे वो। तो उसने क्या सोचा बच्चों, running away and spending the day out of the doors, भैया मैं तो घर ही के बाहर ही समय बिताऊंगा, मैं जाऊंगा ही नहीं। हाँ बेटा पार्टिसिपल से बढ़ाएंगे, कुछ भी चीज़ ग्रामर में नहीं छूटेगी। बस मैंने कहा ना, आप अभी इस पर ध्यान दीजिए प्लीज़, क्योंकि ये स्टोरी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है बोर्ड के लिए। उसके बाद कमेंट में बात करते हैं। तो सोच रहा है कि भैया भाग जाऊंगा मैं, कुछ याद नहीं है मुझे। Franz passed by town hall, तो वो जब टाउन हॉल से गुजरता है, टाउन हॉल जो है बच्चों पहले जो है एक बैठक सी हुआ करती थी जिसको जो है चौपाड़ भी कह देते, तो उसको टाउन हॉल बोला गया है यहाँ पर। <clears throat> तो टाउन हॉल से जब ये गुजरता है, big crowd in front of bulletin board, तो भैया क्या देखता, अब कितनी सारी भीड़ लगी हुई है बुलेटिन बोर्ड के पास, बुलेटिन बोर्ड के पास कितनी सारी भीड़ लगी हुई है भैया, ये कैसे खड़े हैं लोग, देखो क्राउड, बहुत सारी भीड़ देखता है ये, क्योंकि स्कूल के लिए जा रहा है। तो वहाँ बुलेटिन बोर्ड के पास जो है वहाँ भीड़ देखता है, और बुलेटिन बोर्ड वो चीज़ होती है उस टाइम की सारी न्यूज़ उसी बोर्ड पर लगती थी। क्योंकि पहले क्या होता था बच्चों, पहले कोई टेलीग्राम, व्हाट्सएप या कोई अनदर चैट का जो एप्लीकेशन नहीं था, पहले जो है पीजन से यानी कबूतरों से ही संदेश जो है भिजवाए जाते थे। तो जो भी ऑर्डर होता था उसके लिए एक बुलेटिन बोर्ड होता था, उस पर ही सारी न्यूज़ जो है ये लगती थी। तो उसके आसपास, उस बुलेटिन बोर्ड के आसपास बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं आगे क्या लिखा था, देखेंगे वो बाद में। Bulletin board people receive all kind of news from here. Bulletin board वो बोर्ड होता था जहां से लोग जो है सारी की सारी न्यूज़ जो है वो बेटा रिसीव करते थे, वहीं से सारी इन्फॉर्मेशन मिलती थी। कोई व्हाट्सएप, कोई स्टेटस, कोई टेलीग्राम, कुछ नहीं होता था उस टाइम पर। तो फ्रांज फाइनली रीच स्कूल, वो पहुंच जाता है स्कूल, भागा भागा जा रहा है। तो भैया बुलेटिन बोर्ड से जब गुजरा तो भीड़ देखी वहां पर, और टाउन हॉल के आसपास से गुजरता हुआ स्कूल पहुंच गया। It was as quiet a Sunday morning, तो वो दिन जो है उसको उस स्कूल में ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई संडे हो, कोई रविवार हो, कोई इतवार हो, संडे वाला दिन लग रहा था, क्योंकि संडे में जो है भीड़ भीड़ नहीं होती, ना ही कोई शोर शराबा होता है स्कूल में। तो संडे वाली जो है ये दिन की फीलिंग उसको आ रही थी भैया। फिर क्या हुआ, क्योंकि आमतौर पर यूजुअल हसल बसल वहाँ हुई करती थी, बहुत शोर शराबा होता था बच्चों। स्कूल जब आमतौर पर वो जाता था तो बहुत शोर शराबा होता था, लेकिन आज क्या हो रहा है बच्चों, आज तो बिल्कुल संडे के जैसे चुप हैं सब, कोई किसी से बात ही ना कर रहा है ना, क्या हो गया भैया देखते हैं, पता तो हमें भी ना। क्या होता था, हसल बसल होती थी, opening and closing of desk, desk जो है बच्चे हटाते थे, बैठते थे, इधर उधर करते थे, डेस्क की आवाज़ भी जो है क्लासेस में सुबह सुबह वो आती है, आप जान सकते हैं कि आप स्कूल जाते हैं। Repeated sound of lessons was not there. और जो लेसन्स रिपीट होते थे एक साथ, बच्चे जो करते थे 1 1 2 2, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, इस तरह से यूनाइजन में जो वो लोग करते थे एक साथ जो लेसन रिपीटेड करते थे वो भी साउंड नहीं थी प्यारे बच्चों वहां पर। His classmates were already on their seats. उसके क्लासमेट्स जो थे, उसके सहपाठी जो थे, वो तो सबके सब अपनी सीट पर बैठे हुए थे। उसने तो ये एक्सपेक्ट किया था ना कि मैं जाऊंगा तो सब जो खेल रहे होंगे, मैं उनमें घुल मिल जाऊंगा तो MML को पता नहीं लगेगा, लेकिन वो ज़्यादा लेट हो गया प्यारे बच्चों, और उसने देखा कि सारे क्लासमेट्स जो हैं अब सीट्स पर बैठे हुए हैं। बहुत बढ़िया जी, अच्छी बात है। MML was walking up and down. तो MML जो है ना इस तरह से अपना रूलर हाथ में रख रखा था और ऐसे घूम रहे थे करके, भाई साहब मार दूंगा आज मैं सबको, इस तरह से घूम रहे थे। M Hamel was walking up and down. तो क्लास में वो इधर उधर अपना रूलर लेके घूम रहे थे। Franz were frightened but nothing happened. Franz जो है, ये गलत यहाँ पर वर्ड इन्होंने लिख दिया है, Franz was frightened, Franz was frightened but nothing happened. Franz तो बहुत डरा हुआ था, भैया कैसे करेंगे आज तो मार मार देंगे टीचर बिल्कुल। तो भाई फिर क्या हुआ, M Hamel very kindly asked him to go to his seat. M Hamel ने जैसे ही देखा ना उसको, फ्रांज को, तो बोले अरे फ्रांज, अरे बेटा आ जाओ, बैठ जाओ अपनी सीट पर। भाई साहब ये क्या हुआ, वो तो सोच रहा था कि मारेंगे, रूलर मारेंगे, ये कर देंगे, लेट आने पर डांट पड़ेगी, लेकिन हुआ क्या, पोलाइटली एम हैमल ने उससे बोला कि एम हैमल बेटा आप आ जाओ और अपनी सीट पर जाकर बैठ जाओ जैसे और बच्चे बैठे हुए हैं। चलो जी बढ़िया है। Franz saw that the teacher was put on a dresses the ones he wore only on inspection and prize days. तो फ्रांज ने देखा हैं टीचर ने नए कपड़े पहन रखे हैं, भाई साहब कुछ तो गड़बड़ है आज। तो नए कपड़े टीचर ने पहने हुए थे, क्योंकि आपको पता होगा टीचर तभी नए कपड़े पहनते हैं जब जो है क्लास में या तो कोई फंक्शन हो रहा हो, एनुअल फंक्शन, या फिर जो है कोई जांच पड़ताल के लिए CBSE से UP Board से आ रहा हो, तो भाई ड्रेसेज में दिखते हैं सब। तो ऐसे ही जो है फ्रांज के जो टीचर हैं MML, वो भी ड्रेसेज में दिख रहे थे। वो या तो जांच वाले दिन में पहनते थे, इंस्पेक्शन डेज में, या फिर जब कोई प्राइज बंटते थे बच्चों को तब पहनते थे, यानी दावत पावत होती थी तब। ठीक है प्यारे बच्चों, तो इस तरह से उन्होंने नए कपड़े पहने हुए थे। तो फ्रांज ने ये देखा भैया नए कपड़े पहन रखे हैं आज तो टीचर ने, पता ना क्या बात है। <clears throat> क्या क्या पहन रखा था देखो, उन्होंने जो है डिस्क्रिप्शन भी दिया, क्या क्या पहन रखा था, ग्रीन कोट, फ्रिल्ड शर्ट, झालरदार शर्ट पहले पहनते थे लोग जो है, ढीली ढाली सी शर्ट होती थी तो फ्रिल्ड शर्ट उसको बोला जाता था। And little black silk cap, और काला सिल्क का एक छोटा सा कैप भी उन्होंने पहना हुआ था। तीन चीजें उन्होंने एक्सप्लेन करी। पहला उन्होंने ग्रीन कोट पहना था, दूसरा फ्रिल्ड शर्ट पहनी थी और तीसरा लिटिल सिल्क कैप भी उन्होंने पहना था। थ्री कॉर्नर्ड हैट था ये, तीन कोने वाला बेटा। तो Franz surprise to see villagers sitting at the back benches. तो फ्रांज जैसे ही स्कूल में जैसे ही अपनी डेस्क पर जाने के लिए बैठा तो बैठ के उसने एकदम से थोड़ा सा फील किया इजी इजी सा, और देखा पीछे घूम के, हैं अरे भाई ये गांव के लोग कैसे बैठे हुए हैं आज, ये तो हमारे क्लास के भी ना है। तो गांव के लोग जो है भाई साहब, गांव के लोग बैक बेंचेस पे बैठे रहते थे। यूजुअली वो एम्प्टी रहा करती थी, खाली रहा करती थी, लेकिन आज वो भरी हुई थी। गांव के पुराने लोग बैठे थे वहाँ, पता ना काय को बैठे, देखेंगे भैया। तो एवरीबडी लुक्ड सैड, हर आदमी जो है सैड दिख रहा था, पता नहीं क्या होगा, कोई दिक्कत है क्या है, समझ ही ना आ रही लिटिल फ्रांज को। वो तो बस देखे जा रहा है, देखे जा रहा है। Then MML broke the shocking news that in all school of French district German would be taught. फिर MML ने क्लास के सामने अनाउंस कर दिया कि भैया मेरी बात सुन लो बालकों, आज से जो है फ्रेंच लैंग्वेज ना पढ़ाई जाएगी स्कूल में, ना तो पढ़ाई जाएगी, ना तो पढ़ाई जाएगी एलसेक वाले जितने भी एलसेक के डिस्ट्रिक्ट में स्कूल आते हैं ना तो पढ़ाई जाएगी इनमें, और ना लोरेन के डिस्ट्रिक्ट में जितने भी स्कूल पर आते हैं ना पढ़ाई जाएगी उनमें। सिर्फ और सिर्फ German would be taught, German ही पढ़ाई जाएगी। ये क्लास के सामने मिस्टर MML ने जो है भाई साहब अनाउंस कर दिया। भाई अनाउंस तो करना था क्योंकि बर्लिन से ऑर्डर आया है। MML announce that it is his last lesson in French. MML ने कहा भैया मेरा आखिरी पार्ट है, इसके बाद मैं तुम्हें पाठ ना पढ़ाने कहूँ कोई सा भी। ठीक है प्यारे बच्चों, उन्होंने अनाउंस कर दिया कि मेरा आखिरी पाठ है, इसके बाद मैं तुम्हें नहीं पढ़ाऊंगा। For the first time little Franz began to feel sorry for not being serious in his studies और लर्निंग इन his lessons. तो पहली बार लिटिल फ्रांज को ये सीरियसनेस पता चली, ऐसे उसे एहसास हुआ कि भैया तैने तो अपने लेसन पढ़े ही ना है एक भी, तैने तो लैंग्वेज ही ना सीखी फ्रेंच। उसको रिग्रेट फील होने लगा प्यारे बच्चों।
तो began feel sorry for not being serious in his lessons, कि भैया लेसन्स तो उसने ध्यान से पढ़ा ही नहीं, लैंग्वेज ही नहीं पढ़ी, और अब तो ये नू कह रहे हैं कि भैया आखिरी पार्ट है, तो भैया रोना सा तो आ जाएगा, अब कौन पढ़ाएगा भैया, अब तो समझ में ये आ रही है उसके, तो बहुत ज़्यादा फील जो है सॉरी फील करता है वो। He was also sad that he would never see M Hamel again, और एम हैमल के लिए भी प्यार सा उमड़ जाता है उसमें, चेंज हो जाती है उसकी सोच कि भैया मैं तो इस बात से भी दुखी हूँ कि अब एम हैमल को कभी देखूंगा ही नहीं, क्योंकि वो पढ़ाएंगे ही नहीं, वो तो अब चले जाएंगे कहीं और। तो उनके लिए भी प्यार जो है बच्चों उसका बढ़ जाता है, और लैंग्वेज के लिए भी, अपनी स्टडीज़ को लेके भी उसका प्यार बच्चों जो है वो बढ़ जाता है, उसमें चेंज आने लगते हैं। आगे देखते हैं बच्चों, the book which had seemed burden became very dear to him. तो जो बुक उसे बहुत ज़्यादा बर्डन लगती थी, बर्डन बोझ लगती थी बच्चों, वो आज उसके लिए बहुत ज़्यादा प्यारी जो हैं वो अब लगने लगती हैं, प्यारी प्यारी लगने लगती हैं प्यारे बच्चों। पहले क्या लगती थी? बोझ लगती थी वो बोझ, आज वो प्यारी लगने लगी है, क्योंकि उसको पता चला है कि भैया लास्ट चीज़ है ये, अब ना पढ़ाई जाएगी फ्रेंच लैंग्वेज। तो भैया सारी चीज़ों के लिए चेंज हो गया उसका एटीट्यूड, उसका नज़रिया बदल गया, टीचर्स के लिए भी, लैंग्वेज के लिए भी और बुक्स के लिए भी उसको पता लग गया भाई कितने इंपॉर्टेंट चीज़ें ये होती हैं। Now he understood about the best clothes and presence of villagers. अब उसको पता लग गया कि ये नए कपड़े एम हैमल ने क्यों पहने हैं, ये ड्रेस क्यों पहनी है, क्लोथ्स क्यों पहने हैं ये वाले, और ये गांव के लोग क्यों उपस्थित हैं आज क्लास में, सब कुछ पता लग गया। अभी तक तो उसको नहीं पता था, कह रहा था यार ये बैठे हुए गांव के लोग और हमारे जो सर भी हैं वो भी नए नए कपड़े पहन के आए आज, पता ना क्या बात है। तो आज इस टाइम एम हैमल को अब पता लग गया है कि ये सब क्यों हो रहा है, सब कुछ पता लग गया। Villagers were there to thank M Hamel for his service. वो गांव वाले इसलिए आए थे क्योंकि वो अपने टीचर को सम्मान देना चाहते थे उनकी सर्विस के लिए कि भाई तुमने 40 साल इसी स्कूल में बच्चों को पढ़ाते हुए तुमने जो है बिता दी, और आज जो है हम जो है आपको सम्मान देने आए हैं क्योंकि आप जो है अब जा रहे हैं। उनकी सर्विस के लिए वो thank you देने आए थे। M Hamel asked Franz to recite the rule for the participles. M Hamel ने फिर भी इतनी उनके अंदर इतनी ताकत थी, मतलब ताकत से मतलब इतना पेशेंस था कि उन्होंने फिर भी अपना वो आखिरी पार्ट नहीं छोड़ा। एम हैमल को बुलाए, खड़ा हो, चल बता पार्टिसिपल्स क्या होते हैं।
M Hamel तो वैसे ही परेशान है पहले से ही, उसको तो याद ही कुछ नहीं है। तो उसने सोचा था इस टाइम पर कि वो बिना अटके सारी बातों को बता देगा, लेकिन हुआ क्या, वो पहले ही वर्ड में अटक गया, मिक्सड अप। क्या हुआ बच्चों, देखो, Franz got mixed up but M Hamel didn't scold him. वो पहले ही अक्षर में अटक गया, लेकिन एम हैमल ने उसको बिल्कुल भी ना डांटा। बोले मैं ना डांटने का हूँ तुझे, पता ना क्यों डांटा ही ना। और वो इसी वजह था, यही वजह थी कि वो लास्ट जो है लेसन वो पढ़ा रहे थे, इसलिए उन्होंने नहीं डांटा। Franz was feeling very sad at the failure. और फ्रांज भी जो है बहुत ज़्यादा फेलियर पर ये जो फील कर रहा था, सैड फील कर रहा था कि उसने कुछ भी नहीं बताया। एम हैमल ने पूछा उसको, लेकिन कुछ भी पार्टिसिपेंट्स के ऊपर उसने नहीं बताया क्योंकि वो अटक गया था बच्चों। M Hamel regretted that the people of Alsace were not serious for learning their mother tongue, French. M Hamel भी जो है इस बात का रिग्रेट कर रहे थे कि ये जो फ्रेंच के लोग हैं, जितने भी फ्रेंच के लोग हैं एल्सेक में जो रहते हैं, ये भी कभी सीरियस नहीं हुए, कभी सीरियस नहीं हुए कि अपनी मदर टंग को सीख लें, सीख लें, सीख लें, कभी ये सीरियस नहीं हुए। तो वो रिग्रेट कर रहे थे इस बात के लिए। और M Hamel said that even many parents had preferred to send their children to work in a farm or at the mill. उन्होंने ये भी बताया कि ज़्यादातर परिवार के लोग, पेरेंट्स ये चाहते थे कि हमारे बच्चे पढ़े ना, वो किसी मिल में काम करें या तो किसी फर्म में काम करें, ताकि और थोड़े से पैसे जो हैं उनको मिल जाएं। यानी उन्होंने कहा कि ये परिवार वालों की भी गलती है, पेरेंट्स की भी गलती है जो आज बच्चे फ्रेंच लैंग्वेज नहीं सीख पाए हैं। He admitted that he was too was to blame for the poor performances of the students. उन्होंने खुद को भी ब्लेम किया, उन्होंने खुद को भी ब्लेम किया कि भैया मेरी भी गलती है, अगर ये बच्चे बैड परफॉर्मेंस कर रहे हैं, कुछ बता नहीं पा रहे हैं, फ्रेंच लैंग्वेज को नहीं आई है, तो it is my fault also, ये मेरी भी कमी है, मेरी भी गलती है। उन्होंने ये भी बात जो है एक्सेप्ट कर ली। Because many times he had given a holiday to student when he wanted to go fishing. उन्होंने कहा कि क्या बच्चों मैं तुम्हें हॉलीडे नहीं दे देता था, जब हॉलीडे जो है दे देता था मैं, जब मैं मछली पकड़ने जाता था। उन्होंने इस बात को जो है कहा कि बच्चों मेरी गलती इसलिए नहीं है, मेरी गलती इसलिए है कि जब मुझे छुट्टी देनी होती थी या मुझे फिशिंग के लिए जाना होता तो मैं देता छुट्टी, भैया जाओ आज की छुट्टी, आज नहीं पढ़ेंगे। तो उन्होंने जो बात रिग्रेट कर रहे हैं, वो एडमिट कर रहे हैं कि भैया मेरी भी गलती रही है, माँ बाप की तो गलती थी, वो नहीं चाहते थे कि तुम स्कूल जाओ, वो चाहते थे तुम किसी फैक्ट्री में काम करो, किसी कारखाने में काम करो, मिल में काम करो, ताकि थोड़े से पैसे और आ जाएं, घर का खर्चा चले। और चलो वो तो थे ही थे, मेरी भी गलती थी कि मैंने ऑनेस्टली आपको नहीं पढ़ाया और मैं तुम्हें एक छुट्टी दे देता था, हॉलीडे देता था जब मैं फिशिंग के लिए जाता था, मछली पकड़ने जाता था।
Next, MML told the students and villagers to respect French and never to forget it. तो MML ने बताया कि बच्चों, सारे बच्चों को बताया, जितने भी विलेजर्स थे सबको बताया कि भाई रेस्पेक्ट करना शुरू कर दो अपनी फ्रेंच लैंग्वेज को और इसे कभी मत भूलना, नेवर टू फॉरगेट it, कभी मत भूलना इसे, हमेशा याद रखना। He declared French as most beautiful. उन्होंने कहा कि फ्रेंच लैंग्वेज जो है सबसे सुंदर भाषा है, सबसे लॉजिकल भाषा है, इसमें एक तर्क है बच्चों, इसमें एक चीज है, एक ग्लिम्प है इसमें। MML open the book, और फिर उन्होंने एक बुक ओपन की and explained a grammar lesson to the students, और ग्रामर का लेसन जो है उन्होंने बच्चों को एक्सप्लेन किया। अभी भी देखो कितने पेशेंस से पढ़ा रहे हैं, कितना ईमानदार टीचर होगा वो, 40 साल से वो एक ही जगह पर पढ़ा रहा है। और देखो उसने क्या किया, अभी भी लास्ट डे वाले दिन भी वो बुक निकाल कर पढ़ाना शुरू कर दे रहा है बच्चों। Franz was surprise at himself for understanding the lesson very well. तो फ्रांज भैया बहुत सरप्राइज हो गया एकदम से, बोले क्या बात होगी। तो फ्रांज जो है ये कह रहा कि आज जो है चैप्टर मुझे सबसे ज़्यादा समझ आया, इससे पहले तो मुझे कभी समझ ना आया। तो वो इस बात से सरप्राइज्ड है कि भैया आज बहुत अच्छे से मुझे लेसन जो है समझ आ गया। लास्ट लेसन था ना, तो अटेंटिवली बड़े ध्यान से वो उसको सुन रहा था। और जब कोई लास्ट चीज़ें होती हैं तो भैया ध्यान से ही सुननी पड़ती, क्योंकि इसके बाद वो चीज़ें हमारे सामने नहीं होती हैं। MML wanted to give them all that they knew, all that he knew. MML जो है चाहते थे वो सब देना हमको चाहते थे उसी दिन। ऐसा लग रहा था कि MML जो है जितना भी जानते हैं वो सारी चीज़ें उन बच्चों के दिमाग में भर देना चाहते हैं एक ही दिन में, इतने अच्छे से वो पढ़ा रहे थे। After the grammar we have a lesson in writing. Grammar के बाद हमारा राइटिंग का एक लेसन था, वो भी हमको करना था प्यारे बच्चों। इसके बाद क्या हुआ, while student were busy with their writing, और जब जो है राइटिंग में बिजी थे सारे स्टूडेंट्स, MML जो है खड़े हुए मोशनलेस, बिना हिला जुले जो है वो खड़े हो गए। इन the chair, chair पर वो खड़े हो गए। And stared at everything in the little classroom. वो बैठे हुए थे, मोशनलेस बैठे हुए थे, अभी बैठे हुए हैं, अभी नहीं हुए हैं खड़े, तो मोशनलेस बैठे हुए थे प्यारे बच्चों वो, और घूर रहे थे सभी चीज़ों को ऐसे करके, इस तरह से सारी चीज़ों को वो घूर रहे थे सीट पर बैठे हुए। ठीक है, फिर क्यों घूर रहे थे भैया? Everything in the little classroom, वो इस तरह से घूर रहे थे ताकि सारी चीज़ों को ये अपनी क्लास में जो जितनी भी चीज़ें हैं सबको अपने माइंड में सेट कर लें कि भैया ये चीज़ें दिखती कैसे हैं, क्योंकि अब वो कल जा रहे हैं, आज लास्ट लेसन वो पढ़ा रहे हैं। चर्च क्लॉक स्ट्रक 12, इतनी चर्च के घंटे में 12 बज गए। ठीक है भैया। MML stood up, MML खड़े हुए, से समथिंग बट कुडंट, उन्होंने कुछ कहने की कोशिश की।
उन्होंने कुछ कहने की कोशिश की। They try to say something. भाई इतना सीरियस मोड चल रहा है तो उन्होंने कहा they try to say something, कुछ कहने की कोशिश की, कहने की कोशिश की, लेकिन क्या हुआ, वो चॉक्ड विद इमोशंस, तो इतने भाव उनके आंखों में आंसू आ रहे थे, चेहरा बिल्कुल पता ही नहीं कैसा था, सैडनेस इतनी भरी हुई थी। तो उस चीज़ ने, उसके इमोशंस ने उनको रोक दिया कुछ कहने से। तो choked with emotions, he took a piece of chalk, उन्होंने पीस का एक टुकड़ा लिया, ये ले लिया जी, ऐसे उठाया, पीस का टुकड़ा लिया, and wrote on the black board, और ब्लैक बोर्ड पर लिखा। पहले ब्लैक बोर्ड हुआ करते थे, स्मार्ट बोर्ड और व्हाइट बोर्ड नहीं हुआ करते थे। As large as he could, जितने भी बड़े शब्दों में वो लिख सकते थे उन्होंने लिखा। क्या लिखा भाई? वी वाला फ्रांस। उन्होंने लिखा वी वाला फ्रांस। ये बच्चों मैं तुम्हें बता दूं, ये फ्रेंच लैंग्वेज का ही सेंटेंस है, फ्रेंच लैंग्वेज में लिखा हुआ। उन्होंने लिखा वी वाला फ्रांस, और इसका मतलब क्या है बच्चों? लॉन्ग लिव फ्रांस, कि फ्रांस तुम जिंदाबाद रहो, तुम भाषा हमेशा बनी रहो, कभी भी तुम्हें कोई भूले ना। इस तरह से उन्होंने ये चीज़ें लिखी। भाई साहब बहुत दुखी थे वो, बहुत, उनको रोना आ रहा था, वो रोना चाहते थे, रो नहीं पा रहे थे। आखिर में उन्होंने इस तरह से व्हाइट बोर्ड पर, ब्लैक बोर्ड पर लिखा वी वाला फ्रांस, लॉन्ग लिव फ्रांस, और गेस्चर बना के बच्चों से कह दिया you may go now, अब तुम जा सकते हो। बोला कुछ नहीं, सिर्फ इशारा किया इस तरह से, class is dismissed, you may go now. इस तरह से बच्चों ये कहानी खत्म होती है। और नेक्स्ट आने वाली क्लास में हम इसके शॉर्ट लॉन्ग जितने भी क्वेश्चंस वेरी शॉर्ट वेरी शॉर्ट बनते हैं, मल्टीपल चॉइस बनते हैं, वो सब हम करेंगे। तो प्यारे बच्चों कमेंट में आपको ज़रूर ये बताना है कि किस तरह की क्लास जो है आपको ये लगी, समझ आया या नहीं आया, वो सारी बातें आपको बतानी है। तो क्लास का जो है फीडबैक आपको कमेंट में देना है। ये बहुत सैड कहानी थी, इसके नोट्स भी आप बना के मेरे को भेज देना प्यारे बच्चों, मैं चेक कर लूँगा एक बार और फिर आप उन्हें पढ़ना स्टार्ट करना। तो इसी के साथ प्यारे बच्चों कमेंट में मुझे सबका रिव्यू चाहिएगा कि लिटरेचर का पहला जो लेसन था वो आपको कैसे लगा। एक बार कल से हम इसको थोड़ा रिवाइज करेंगे और फिर क्वेश्चन आंसर्स अपने करेंगे। इसी के साथ हम क्लास को अब करते हैं बच्चों दी एंड। जैसे MML ने कहा था, क्या कहा था बच्चों? कहा था नहीं, class is dismissed now, you may go. इस तरह से उन्होंने इशारा कर दिया था। तो ऐसे भी अब हम भी करके जाते हैं। मैं MML हूँ और आप जो है सारे बच्चे और विलेजर्स बैठे हुए हैं और मैं अब इशारा कर देता हूँ, you may go.